नमस्कार बच्चों। बच्चों, आज हम कक्षा दसवीं के अध्याय चार, जिसका नाम है वैश्वीकरण एवं भारतीय अर्थव्यवस्था, उसके बारे में पढ़ेंगे। भारतीय अर्थव्यवस्था उसके बारे में पढ़ेंगे। इस अध्याय में वैश्वीकरण एवं भारतीय अर्थव्यवस्था में हम निम्नलिखित चीज़ों को जानने का प्रयास करेंगे। वैश्वीकरण क्या है? विदेशी व्यापार क्या है? विदेशी निवेश या निवेश क्या है? बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ क्या होती हैं? बहुराष्ट्रीय कंपनियों की वैश्वीकरण में क्या भूमिका होती है? वैश्वीकरण को प्रभावित करने वाले कारक कौन से होते हैं? या फिर अंतिम चरणों में हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि वैश्वीकरण के भारत पर क्या प्रभाव पड़े हैं। सबसे पहले हमारा जो अध्याय है वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था, इसमें जो शब्द आए हैं पहले हम उनको समझने का प्रयास करेंगे। तो पहला जो शब्द है इसमें वो है वैश्वीकरण। वैश्वीकरण क्या है? वैश्वीकरण आपने देखा होगा, ग्लोब देखा है आपने? ग्लोब क्या है? एक प्रकार से पूरे विश्व को दिखाता है और इसी प्रकार वैश्वीकरण से ही शब्द निकला है या ग्लोब से शब्द निकला है ग्लोबलाइजेशन, यानी वैश्वीकरण को ग्लोबलाइजेशन भी कहा जाता है। और इसका अर्थ क्या है कि जो सेवाएँ हैं, जो वस्तुएँ हैं या जो तकनीक है वो पूरे संसार में एक जगह से दूसरी जगह पर जा रही है, यानी देशों के एक भाग से दूसरे देशों में पहुँच रही है। और इस प्रकार की जो प्रक्रिया है उसको हम वैश्वीकरण कहते हैं। और जो दूसरे शब्द हैं अर्थव्यवस्था। अर्थव्यवस्था जो है वो दो शब्दों से मिलकर बना है देखा जाए तो। पहला है अर्थ और दूसरा है व्यवस्था। अर्थ का अर्थ होता है धन और व्यवस्था का अर्थ होता है प्रणाली। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि अर्थव्यवस्था वह चीज है जिसमें धन की व्यवस्था की जाती है। और इसके साथ दूसरा शब्द लगा है भारतीय अर्थव्यवस्था, यानी भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में पढ़ेंगे और किससे संबंधित? वैश्वीकरण, यानी वैश्वीकरण का भारतीय अर्थव्यवस्था पर क्या असर पड़ा है इसके बारे में हम जानेंगे। तो बच्चों, ये जो अध्याय के जो शब्द हैं इनका अर्थ हमने स्पष्ट कर लिया। तो आइए अब हम जो ये अध्याय है इसकी तरफ चलते हैं, इसको जानने का, इसको समझने का प्रयास करते हैं।
आप बाजार में जाते हैं, आप क्या देखते हैं? यहां पर इस कंपनी के फोन है, दूसरी कंपनी के फोन है, पता नहीं कितनी ही कंपनियों के फोन है। आप सड़क पे घूम रहे हैं, कभी ये गाड़ी आ रही है, कभी दूसरी गाड़ी आ रही है, पता नहीं कितनी प्रकार की गाड़ियां यहाँ पर बाजार में या सड़कों पर हमें देखने को मिलती हैं। जिस प्रकार फोन और गाड़ियां यहाँ पर विभिन्न तरह के अलग-अलग मॉडल हैं, उसी प्रकार अन्य वस्तुएं भी यहाँ पर हमें देखने को मिलती हैं, जो कई रूपों में हमें देखने को मिलती हैं। आखिर ये है क्या? यानी आजकल की जो बाजारी संस्कृति है वो उपभोक्तावादी संस्कृति है। उपभोक्ता कौन होता है? उपभोक्ता होता है जो वस्तुओं का प्रयोग करता है अंतिम रूप से। यानी अब उसके पास कितने विकल्प हैं, वो ये चीज भी खरीद सकता है, वो वो चीज भी खरीद सकता है, बस शर्त क्या है, उसकी जेब में पैसा होना चाहिए। वो किसी भी चीज को, किसी भी मॉडल को, किसी भी वस्तु को खरीद सकता है। एक को प्रयोग करने के बाद वो दूसरी भी का भी प्रयोग कर सकता है। तो कहने का भाव क्या है कि आज बाजार में बहुत ज्यादा बदलाव या परिवर्तन आ गया है। अगर हम कुछ साल पहले की बात करें और बाजार की बात करें तो देखेंगे उसमें इतना बदलाव नहीं था, एक ही तरह की चीज हमें देखने को मिलती थी, ज्यादा उसमें विविधता नहीं थी। लेकिन आज जो है विविधता का अंबार लगा हुआ है, बहुत ज्यादा विविधता हमें देखने को मिल रही है। और इसका मुख्य कारण क्या है? और वो है अंतर्देशीय उत्पादन। क्या है कि पहले क्या होता था, लोगों के पास विकल्प नहीं होते थे और उसका मुख्य कारण अंतर्देशीय उत्पादन ही था। अब ये अंतर्देशीय उत्पादन क्या होता है? अंतर्देशीय उत्पादन का अर्थ है कि वह उत्पादन जो एक देश की सीमाओं के अंदर ही किया जाता है, ये नहीं जैसा कि आजकल वो अलग-अलग देशों में होता है। 20वीं शताब्दी यानी 1901 से 1999 के मध्य तक उत्पादन यानी माल तैयार करने की प्रक्रिया देश की सीमाओं के अंदर थी। मतलब आप कोई भी कच्चा माल, खाद्य पदार्थ देश के बाहर भेज सकते थे, लेकिन उनको बनाने का काम देश के अंदर ही होता था। जैसे मान लीजिए कि आप टेलीविज़न तैयार करना चाहते हैं, तो टेलीविज़न बनाने के लिए जो भी सामग्री की आवश्यकता पड़ती है, जैसे खास तरह की प्लास्टिक, उसकी डिस्प्ले, तार, सर्किट इत्यादि, इन चीज़ों को आप अपने देश से बाहर भेज सकते हैं, मंगवा सकते हैं, लेकिन उसको बनाने का काम आप अपने देश में ही कर सकते हैं।
जब वस्तुएँ तैयार हो जाएँ तो उन वस्तुओं को आप एक देश से दूसरे देश में उत्पाद के लिए भेज सकते हैं, जैसा कि औपनिवेशिक काल में होता था। औपनिवेशिक काल क्या होता है आपको पता ही है कि अंग्रेजों ने भारत पर एक लंबे समय तक शासन किया, लगभग 200 साल तक। और ये जो स्थिति थी जिसमें एक दूसरे देश के द्वारा किसी अन्य देश पर व्यापार करने के बहाने से उस पर शासन किया जाता है और उसका मुख्य उद्देश्य अपने देश के हितों की पूर्ति करना होता है। अब यहाँ पे क्या था, अंग्रेज थे, भारत पे शासन कर रहे थे और ऐसी स्थिति में यहाँ से क्या हो रहा था, जो भी कच्चा माल था उसको इंग्लैंड में भेजा जाता था और इंग्लैंड में जो तैयार सामान होता था उसको भारत में भेजा जाता था। दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि यहाँ से वे वस्तुएँ निर्यात की जाती थी जो कच्चे माल के रूप में होती थी और वो वस्तुएँ आयात की जाती थी जो तैयार सामान के रूप में हमें देखने को मिलती हैं। यानी क्या था कि जो व्यापार था वही सब देशों को आपस में जोड़ने का एक माध्यम हुआ करता था। लेकिन ये जो स्थिति है वो बहुराष्ट्रीय कंपनियों के आने से पहले की है। अब आपके दिमाग में प्रश्न आ रहा होगा कि ये बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ क्या होती है। जब हमने शुरुआत की थी तो आपको बताया था कि हम बहुराष्ट्रीय कंपनियों के बारे में पढ़ेंगे, तो आइए हम बहुराष्ट्रीय कंपनियों की बात करते हैं, वो क्या होती हैं। बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ वे कंपनियाँ होती हैं जो एक से ज्यादा देशों पर उत्पादन पर नियंत्रण एवं स्वामित्व रखती हैं। अब इसका क्या अर्थ है? पहले हमने पढ़ा था कि सिर्फ कच्चा माल या खाद्य पदार्थ ही देश से बाहर जाएगा, लेकिन कोई भी देश किसी और देश में जाकर उत्पादन नहीं कर सकता। उत्पादन सिर्फ वो अपने देश में ही कर सकता है। लेकिन जब बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ आई तो इससे दूसरे देशों में उत्पादन करना भी आसान हो गया। हम एक बहुराष्ट्रीय कंपनी द्वारा उत्पादन का विस्तार कैसे होता है, अब हम उसको समझेंगे। औद्योगिक उपकरण बनाने वाली एक बड़ी बहुराष्ट्रीय कंपनी संयुक्त राज्य अमेरिका के अनुसंधान केंद्र में अपने उत्पादों का डिजाइन तैयार करती है।
इसके पुर्जे चीन में विनिर्मित होते हैं, फिर इन्हें जहाज में लादकर मैक्सिको और पूर्वी यूरोप ले जाया जाता है, जहां उपकरण के पुर्जों को जोड़ा जाता है और तैयार उत्पाद को विश्व भर में बेचा जाता है। इस बीच कंपनी की ग्राहक सेवा का भारत स्थित कॉल सेंटरों के माध्यम से संचालन किया जाता है। यहाँ पर आप चित्र में देख रहे हैं, यह बेंगलुरु स्थित एक कॉल सेंटर है जो पर्याप्त दूरसंचार सुविधाओं और इंटरनेट से सुसज्जित है। यह विदेशी ग्राहकों को सूचना एवं मदद उपलब्ध कराता है। इस उदाहरण में हमने क्या देखा? इस उदाहरण में हम देख रहे हैं कि जो बहुराष्ट्रीय कंपनी है वो अपनी जो वस्तुएं हैं वो केवल विश्व स्तर में बेच ही नहीं रही, बल्कि विश्व स्तर पर उनका उत्पादन भी कर रही है। यानी जो उत्पादन है विश्व के अलग-अलग देशों में हो रहा है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि उत्पादन प्रक्रिया छोटे-छोटे भागों में विभाजित है और विश्व भर में फैली हुई है। ऊपर दिए गए उदाहरणों में चीन एक सस्ता विनिर्माण केंद्र होने का लाभ प्रदान करता है। मैक्सिको और पूर्वी यूरोप, अमेरिका और यूरोप के बाजारों से अपनी निकटता के कारण लाभ में है। भारत में अत्यंत कुशल इंजीनियर उपलब्ध हैं जो उत्पादन के तकनीकी पक्षों को समझ सकते हैं। यहाँ अंग्रेजी बोलने वाले शिक्षित युवक भी हैं जो ग्राहक देखभाल सेवाएं उपलब्ध करा सकते हैं। ये सभी चीज़ें बहुराष्ट्रीय कंपनी की लागत का लगभग 50-60% बचत कर सकती हैं। अतः वास्तव में सीमाओं के पार बहुराष्ट्रीय उत्पादन प्रक्रिया के प्रसार से असीमित लाभ हो सकता है। अब इसके बाद बहुराष्ट्रीय कंपनी क्या करती है? वो निवेश करती है। निवेश क्या होता है? किसी भी भूमि में, किसी भी मशीन में या किसी अन्य उपकरण में खरीदने के लिए जो पैसा लगा है उसको निवेश कहा जाता है। सस्ता श्रम एवं संसाधन मिलता है, मतलब कि काम करने के लिए कम रुपए पर मजदूर मिलता हो, जो बाजार के करीब होता है। बाजार के करीब होंगे तो आने जाने का खर्चा बचेगा और बाजार में चीज़ों की लागत और उसकी बिक्री का भी आसानी से पता चलेगा।
बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ हर समय सरकारी नीतियों पर भी ध्यान देती हैं जो उनके हित के लिए सही हों, क्योंकि जो देश किसी और देश के लोगों को अपने देश में कारखाना लगाने की आज्ञा देगा तो उन सबको उस देश की सरकारी हिदायतों के आधार पर ही काम करना पड़ेगा। बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ सस्ते श्रम पर कुशल और अकुशल लोगों को काम देकर दोहरा मुनाफा कमाती हैं। कुशल जो लोग पढ़े लिखे होते हैं और अकुशल जो पढ़े लिखे नहीं होते, बल्कि शारीरिक बल लगाकर अपना काम कर सकते हैं। अपना ज़्यादा फायदा कमाने हेतु ये बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ स्थानीय कंपनियों को खरीद कर उनसे काम करवाती हैं और फिर अपनी कंपनी का नाम देकर उसे बेचती हैं और मुनाफा कमाती हैं। जैसे आप लैपटॉप की बात करें, कंपनी उसके चार्जर का ऑर्डर छोटी कंपनियों को दे देती है, उसकी बॉडी कहीं और दे देती है और ऐसे ही उसके अलग-अलग पार्ट तैयार करके वो एक पूरा प्रोडक्ट तैयार करती है, फिर उसे अपने ब्रांड के साथ जोड़कर बेचती है, जिससे वो मुनाफा कमाती है। उदाहरण जैसे सस्ता माल कहाँ से लेना है, यातायात और बिक्री के लिए कौन सी जगह महत्वपूर्ण होगी जिससे उनका काम और तेजी से बढ़ता है। इसका साफ-साफ अर्थ ये निकलता है कि कम लागत से उत्पादन करके अधिक मुनाफा कमाना। अब हम इसका एक उदाहरण भी देख सकते हैं और आप एक चित्र में यहाँ पर सामने दिया गया है उसमें समझ सकते हैं। अमेरिका की एक बहुराष्ट्रीय कंपनी कारगिल फूड्स ने भारत की परख फूड्स जैसी छोटी कंपनी को खरीद लिया है, जिनसे वो काम करवाकर अपने ब्रांड का नाम देकर मुनाफा कमाएगी। स्थानीय कंपनियों के साथ काम करने से उनकी बहुत सारी मुश्किलें हल हो जाती हैं जो हर बहुराष्ट्रीय कंपनी को आती हैं। किसी ऐसे देश में काम करने से, उदाहरण के लिए हम व्यापार करना चाहते हैं, व्यापार करना चाहते हैं तो पहले हम किसी चीज़ को बनाएँगे। अब बनाएँगे तो उसके लिए हमें भूमि भी चाहिए, उसके लिए हमें मशीन भी चाहिए, उसके लिए अन्य उपकरण भी चाहिए। पहले हम इन सब चीज़ों को खरीदेंगे और ये जो खरीदना है, इन चीज़ों को खरीदने के लिए जो पैसा लगाया गया है, जो राशि खर्च की गई है, उसको निवेश कहते हैं।
और निवेश के साथ एक बात और ये जुड़ी है कि हम ये मानकर चलते हैं कि आने वाले समय में हमें लाभ होगा, यानी हम चीजें खरीद रहे हैं, पैसा लगा रहे हैं, चाहे वो भूमि में है, चाहे वो मशीन में है या वो अन्य उपकरणों में है, किसी चीज का व्यापार करने के लिए, इस आशा के साथ कि ये जो निवेश हमने किया, ये जो पैसा लगाया, आने वाले समय में हमें ज्यादा लाभ देगा, ज्यादा मुनाफा देगा। अब क्या होता है, ये जो बहुराष्ट्रीय कंपनियां आती हैं, इनके द्वारा जो भारत में निवेश किया जा रहा है, क्योंकि वो व्यापार करना चाहती हैं, अंतिम उद्देश्य तो उनका यही है, और इसके लिए वो क्या करती हैं, कार्यालय खोलती हैं। कार्यालय खोलने के लिए उनको जमीन चाहिए, कारखाने लगाती है उसके लिए भी उनको जमीन चाहिए, मशीनें खरीदती है और इसी प्रकार अन्य उपकरणों की भी उसको आवश्यकता होती है। अब चूंकि ये जो पैसा है, ये जो निवेश है, ये दूसरे देशों से आया है, बाहर से आया है, इसलिए इसको बाहरी निवेश भी कहा जाता है। अब चूंकि ये बाहर से आया, विदेशों से आया, इसलिए इसको विदेशी निवेश भी कहते हैं। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि किसी एक देश द्वारा दूसरे देश में किया गया निवेश विदेशी निवेश कहलाता है। उदाहरण के लिए अमेरिका की कोई कंपनी भारत में आकर के पैसा खर्च करती है, यानी जमीन खरीदती है, भूमि खरीदती है या अन्य उपकरण खरीदती है, मशीनें खरीदती है और अपनी राशि उसमें लगाती है, तो ये सारे का सारा जो पैसा है वो विदेशी निवेश कहलाएगा। तो इस प्रकार हम देख रहे हैं कि विदेशी व्यापार हो रहा है, यानी एक देश दूसरे देश के साथ या कई देश दूसरे देशों के साथ व्यापार कर रहे हैं। अब हम ये देखेंगे कि ये जो विदेशी व्यापार है उससे जो बाजार हैं उनका एकीकरण कैसे हो रहा है, यानी पूरे संसार के जितने भी बाजार हैं वो आपस में कैसे एक दूसरे के साथ जुड़ रहे हैं। तो उससे पहले ये जानना जरूरी है कि विदेशी व्यापार क्या होता है। ये तो हम देख ही चुके हैं कि जब एक देश दूसरे देशों के साथ, चाहे वो एक देश है या एक से ज्यादा देश हैं, उनके साथ व्यापार करता है तो उसको विदेशी व्यापार कहते हैं। हम जानते ही हैं कि प्राचीन काल से ही व्यापार द्वारा विभिन्न देश आपस में जुड़े हुए थे। अगर हम भारत की बात करें तो भारत दक्षिण एशिया को पूर्व और पश्चिम में एशिया के बाजारों से जोड़ता था। इसी प्रकार बाद में ईस्ट इंडिया कंपनी जो भारत में आई वो भी व्यापार के वजह से ही भारत में आई थी।
सरल शब्दों में कहा जाए तो विदेशी व्यापार घरेलू बाजारों अर्थात अपने देश के बाजारों से बाहर के बाजारों में पहुँचने के लिए उत्पादकों को एक अवसर प्रदान करता है। अब हमने बात की उत्पादकों को अवसर प्रदान करता है। ये उत्पादक कौन होता है? उत्पादक वह व्यक्ति होता है जो वस्तुओं का निर्माण करता है, यानी वस्तुओं को बनाने वाले व्यक्ति को उत्पादक कहा जाता है। एक शब्द हमने पहले भी पढ़ा था, उपभोक्ता। ध्यान रखिएगा, उत्पादक और उपभोक्ता में अंतर है। उत्पादक वह है जो वस्तु का निर्माण करता है या उसको बनाता है, जबकि उपभोक्ता वह व्यक्ति है जो वस्तु का सेवन करता है, यानी अंतिम रूप से जिस व्यक्ति के पास वस्तु पहुँचती है उसे उपभोक्ता कहते हैं। अब हम विदेशी व्यापार का अध्ययन भारत में जो चीनी खिलौने बिक रहे हैं उसके माध्यम से करने का प्रयास करेंगे। आपको पता ही है कि भारत में जो चीनी उत्पाद हैं, विशेषकर खिलौने, वो बड़ी संख्या में यहाँ पर बिक रहे हैं। आइए इन्हीं को हम अपने अध्ययन का एक साधन मानते हुए आगे इस अध्याय को बढ़ाते हैं। भारत में चीन के खिलौने। चीन के विनिर्माताओं को भारत में खिलौने निर्यात करने का एक अवसर का पता चलता है, जहाँ खिलौने अधिक मूल्य पर बेचे जा रहे हैं। वे भारत को खिलौने निर्यात करना आरंभ करते हैं। अब भारत में खरीदारों के पास भारतीय और चीनी खिलौनों के बीच चयन करने का विकल्प है। सस्ते दाम एवं नवीन डिजाइनों के कारण चीनी खिलौने भारतीय बाजारों में अधिक लोकप्रिय हैं। एक वर्ष में ही 70 से 80 प्रतिशत दुकानों में भारतीय खिलौनों का स्थान चीनी खिलौनों ने ले लिया है। अब भारत के बाजारों में खिलौने पहले की तुलना में सस्ते हैं। यहाँ क्या हो रहा है? व्यापार के कारण चीनी खिलौने भारत के बाजारों में आए। भारतीय और चीनी खिलौनों की प्रतिस्पर्धा से चीनी खिलौने बेहतर साबित हुए। भारतीय खरीदारों के समक्ष कम कीमत पर खिलौनों के अपेक्षाकृत अधिक विकल्प हैं। इससे चीन के खिलौना निर्माताओं को अपना व्यवसाय फैलाने के लिए एक अवसर प्राप्त होता है। इसके विपरीत भारतीय खिलौना निर्माताओं को हानि होती है क्योंकि उनके खिलौने कम बिकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या देखते हैं? हम देखते हैं कि व्यापार के होने से, दो देशों के बीच में व्यापार होने से क्या हो रहा है कि जो वस्तुएँ हैं वो उनका आवागमन सरल हो रहा है, वस्तुएँ आ रही हैं।
इससे क्या हो रहा है? उपभोक्ताओं के सामने विकल्प खुलते हैं, वे जो चीज चाहें उसको ले सकते हैं। इसके अतिरिक्त विभिन्न विनिर्माताओं के सामने जो प्रतिस्पर्धा है, प्रतियोगिता है, मुकाबला है, वो भी बढ़ता है। सब कोशिश करते हैं कि उसका जो उत्पाद है बढ़िया से बढ़िया हो। लेकिन यहां पर हमने देखा है कि क्योंकि चीन के जो खिलौने हैं सस्ते भी हैं और बेहतर भी लग रहे थे, इससे चीन के लोगों को क्या हुआ, फायदा हो गया, या चीन के जो भी उत्पादक हैं उनको फायदा हुआ, जबकि भारतीय जो खिलौने बनाने वाले हैं उनको नुकसान हुआ है। तो इस प्रकार हमने देखा कि जो विदेशी व्यापार है वो विभिन्न बाजारों को जोड़ने का काम कर रहा है। एक प्रकार से बाजारों में एकीकरण देखने को हमें मिल रहा है। तो बच्चों, इस अध्याय का पहला भाग खत्म हुआ। इस अध्याय का जो बाकी बचा हुआ हिस्सा है वो हम दूसरे वीडियो में करेंगे।